आज मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी की आम आदमी पार्टी विधायक दल के साथ मीटिंग थी और उसमें लगबग सभी विधायकों ने अपनी अपनी बात मुख्यमंत्री जी के सामने रखी मोटे तौर पे ये बात थी की भारतिय जनता पार्टी को अगर किसी पार्टी से समस्या है तो सबसे जादा आम आदमी पार्टी से है जितने मुकदमे आम आदमी पार्टी के विधायकों पे हुए आम आदमी पार्टी के मंत्रियों पे हुए और जिस तरीके से अब आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफतार करने की तयारी है साफ है कि अगर भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री जी को किसी से डर है सत्ता का तो वो अर्विंद केजरिवाल है और वो चाहते हैं किसी तरीके से दिल्ली की सत्ता से अर्विंद केजरिवाल को हटाया जाए इलेक्शन लड़के देख लिए तीन तीन चुनाव के अंदर भरती जनता पार्टी हार चुकी है अब ये बाद जान चुके हैं कि अगर अर्विंद केजरिवाल को सत्ता से हटाना है तो चुनाव लड़के तो भरती जनता पार्टी नहीं हरा सकती अर्विंद केजरिवाल को शड़ेंत्र करके सत्ता से हटाया जा सकता है और आम आदमी पार्टी के विधायकों ने एक-एक करके लगबग सबने एक बात अर्विंद केजरिवाल जी को कही कि अक्सर ये होता है कि अर्विंद केजरिवाल जी के उपर अलग अलग तरीके से दबाव बनाके उनके उपर एक प्रेशर बनाया जाता है कि अब तो अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफ्तार कर लिया अब दिल्ली की सत्ता कैसे चलेगी अब तो मुख्य मंत्री जी को इस्तीफा देना पड़ेगा एक एक विधायक ने अर्विंद जी को हाद जोड़ के कहा है कि भारतिय जनता पार्टी और प्रधान मंत्री तो चाहते हैं कि आप इस्तीफा दो और आपकी सत्ता ली जाए कुछ भी हो जाए चाहे जमीन से चले चाहे आस्मान से चले चाहे पाताल से चले चाहे जेल से चले चाहे पुलिस कस्टडी से चले चाहे जुडिशल कस्टडी से चले अर्विंद केजरिवाल ही दिल्ली की सरकार चलाएंगे क्योंकि मेंडेट अर्विंद केजरिवाल जी का है